दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि Paper plate machine चलाते वक्त में प्लेट हमारा बीच से क्यों फटता है और साइड से क्यों फटता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें दिक्कत हो जाता है अगर बीच से और साइड से फटता है तो समझ में नहीं आता है, ख़ास करके उन लोगों को जो नया नया इस काम को करते हैं। तो हमारी कोशिश ये रहती है कि हम आप लोग को वो सारी जानकारी दें जिससे कि आप लोग अपने काम को अच्छे से कर सकें। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको वो बताने वाले हैं जिससे कि जो लोग भी नए बंदे हैं और नया मशीन लगा रखे हैं और वो नया डाई ला रखे हैं, तो नए लोगों के साथ में नया डाई के साथ में ये प्रॉब्लम खास करके ज़्यादा आता है। तो जिनको ये चीज़ नहीं पता है उनको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, जिससे कि उनको काम करने में सुविधा हो और आसानी से अपने काम को कर सके। तो चलिए आज हम बात करते हैं कि Paper plate जो हम बनाते हैं उसके बीच से क्यों फटता है और साइड से क्यों फटता है, दोनों को डिस्कस करेंगे हम और दोनों को बताएंगे कि दोनों जगह से कैसे ठीक किया जा सकता है। तो चलिए, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि जब इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, Paper plate में जो है मशीन बहुत ही बारीकी से इसको देखना पड़ता है, और अगर यदि आप एक बार इसको इसको सीख गए चलाना और इसको समझ गए इस मशीन को, तो आप अच्छे से इस पे काम कर सकते हैं और एक मशीन से आप दस मशीन बना सकते हैं। तो कैसे होगा ये संभव? जब तक आप इसके बारे में अच्छे तरह से जानते नहीं हैं तब तक ये संभव नहीं होगा। तो चलिए हम बात करते हैं, ये जो प्लेट चल रहा है मेरा, ये सात नंबर का प्लेट चल रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम आ रही थी मेरी, बीच से फट रहा था प्लेट। ये नया डाई पे भी होता है, पुराना डाई पे भी होता है। तो ये फटने का जो कारण है उसके कारण के बारे में हम बात करते हैं। तो जैसा कि जो आप प्लेट देख रहे हैं, ये प्लेट वैसे अभी तो बिल्कुल मस्त है, बहुत अच्छा है, अभी कोई दिक्कत नहीं है, सब जगह से बढ़िया है। और जब भी ये प्रॉब्लम होता है तो ये बीच से और साइड से ही होता है। तो ये मेरा सात नंबर का प्लेट है और ये अब बिल्कुल फिनिशिंग में निकल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें दिक्कत जो आ रही थी वो हम ठीक कर दिए हैं, क्योंकि ये बीच में और साइड में ये इसका ये प्रॉब्लम चल रहा था, वो तो हम ठीक कर दिए, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको देखना है कि देखिए कहीं से तो नहीं फट रहा है, बिल्कुल क्लीन है और बढ़िया निकल रहा है। तो जब भी आपको इस तरह का प्रॉब्लम अगर आती है मशीन में, तो आपको सिंपल सा आपको करना है, मशीन को रोकना है और रोक करके आपको क्या करना है, डाई का जो ऊपर में तीन नट होते हैं उसको तीनों को खोलना होता है और खोल के उसके अंदर से आपको एक स्प्रिंग निकलेगा। उस स्प्रिंग को आपको क्या करना, हम दिखाते हैं स्प्रिंग कैसा होगा और डाई कैसा होगा ये भी दिखाते हैं हम आपको। बात जो है उसको ठीक करने की, तो ठीक करने का जो बात है, इसके अंदर एक स्प्रिंग होता है, इस डाई के अंदर में एक स्प्रिंग होता है और वो स्प्रिंग जो है वो किसी किसी में ज़्यादा बड़ा होता है, किसी में छोटा होता है। तो जिसमें छोटा होता है उसमें वो समस्या तो नहीं होता है, लेकिन जिसमें बड़ा होता है उसमें अक्सर ये समस्या देखी जाती है। तो आपको क्या करना है, ये जो नट दिख रहा है आपको, तीन नट होता है सब डाई के ऊपर, कोई सा भी डाई हो उस सब में यही प्रॉब्लम होता है, सब में यही परेशानी होता है, चाहे वो तेरह इंच का हो, बारह इंच का हो, छः इंच का हो, आठ इंच का हो, सारी डाई में आपको उसमें सिर्फ ये करना है कि उसका स्प्रिंग को निकालना है और निकाल के उसको आपको अपने अनुसार उसको छोटा करना होता है। जैसे कि जब भी हमें लिए स्प्रिंग को, तो जैसे दिखा कि हाँ ज़्यादा बड़ा है, तो पहले इतना सा छोटा किए, उसके बाद आगे चेक किए, उसके बाद भी नहीं हुआ तो फिर उसको हम इतना छोटा किए, उसके बाद चेक किए। ये अपने अनुसार काट के हिसाब से लगाना होता है। जैसे ही आपका स्प्रिंग सही हो जाएगा, साइज़ का भी बैठ जाएगा, तो वो प्रॉब्लम आपका दूर हो जाएगा बीच से फटने वाला। अब बात करते हैं हम साइड से जो फटता है, तो साइड से फटने का कारण क्या होता है वो भी हम आपको मशीन के पास चल के दिखा देते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे। देख के आप अगर दिखा के बताते हैं तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा और आप वहाँ पे उसको आसानी से ठीक कर सकते हो। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये मशीन का मेरा चैन सेटिंग वाला है, जिसमें हम लोग चैन को सेटिंग करते हैं, जिससे साइज आगे पीछे होता है। तो जब भी प्लेट अगर यदि किनारे पे साइड से फट रहा है तो आपको अक्सर इस चीज़ को ध्यान देना है कि ये जो नट लगा हुआ है ये होता है टाइट, इसको आपको खोलना है और खोलने के बाद ऊपर से भी खोलना है, उसके बाद ये हो जाएगा ढीला, ये जो हैंडल लगा हुआ है ये हो जाएगा ढीला। उसके बाद इसको आपको क्या करना है कि थोड़ा सा आगे की तरफ खिसकाना है, या तो इधर कर लें, अगर इधर करके देखो अगर ठीक होता है तो ठीक है, नहीं तो फिर इसको वापस पीछे की ओर कर दो। देखना आपको ये है कि अगर इधर हम आगे करते हैं तो अगर ज़्यादा फट रहा है तो समझिए कि आपको पीछे करना है, क्योंकि वो साइड जो प्रॉब्लम है वो इसी से होता है। तो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ पहले आगे करके देखना है, उसके बाद नहीं हुआ तो फिर पीछे करके देखना है, क्योंकि सब मशीन में सेटिंग अलग-अलग होता है तो उसमें अपने हिसाब से किया जाता है। हम आपको दिखा के इसलिए कर रहे हैं कि ताकि आपको जब भी प्रॉब्लम होगा तो आप देख के अपनी मशीन को बना सकते हैं। अगर यदि आपको ये सब वीडियो सक्सेसफुल लगे तो इसको आप अपलोड करके रख भी सकते हैं और नहीं तो इसको सेव कर सकते हैं कि ताकि आपको जब भी काम करना हुआ तो प्रॉब्लम ना हुआ और आप देख के ठीक कर सकते हैं। तो ये तो आपको बात हो गया बीच में फटने का और साइड में फटने का। इसी में अगर ये चीज़ करते हैं तो आपको एक और सोल्यूशन हो जाएगा कि अगर यदि आपका डाई में चिपक रहा है कटोरी ऊपर वाले में, हीट कम करने के बाद भी नहीं छूट रहा है, तो वो भी आपको ठीक होगा कैसे, स्प्रिंग को छोटा करने से ही, क्योंकि स्प्रिंग अगर छोटा होगा तो चिपकना भी बंद हो जाएगा और ज़्यादा स्प्रिंग बड़ा रहेगा तो प्रेशर ज़्यादा पड़ेगा, तो प्लेट अगर नहीं भी फटता है तो प्रेशर पड़ने पे डाई ऊपर में चिपक जाता है कटोरी। तो इसलिए आप वो चीज़ भी करके अपना काम को आगे बढ़ा सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और देख के बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।